ipl 2023 का उनतीसवां मुकाबला CSK vs SRH के बीच होने वाला है, यानी कि शुक्रवार को yellow army versus orange army का क्लैश देखने को मिलेगा। तो अपने इस वीडियो एनालिसिस में हम लोग सबसे पहले Pitch Report देखेंगे कि Pitch Report कैसा बिहेव करेगी, कहां पे ये मुकाबला होने वाला है, और जो दूसरा पार्ट रहेगा हमारे इस वीडियो का, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण पार्ट रहने वाला है, वो रहेगा दोनों टीमों के Playing 11 का कंपैरिजन। हम ओपनर टू ओपनर कंपैरिजन करेंगे, middle order to middle order, bowler to bowler, spinner to spinner. फिर देखा जाएगा ऑन द पेपर कौन सी टीम मजबूत है, किसके जीतने के चांसेस ज्यादा हैं, मतलब एट लास्ट हम लोग प्रेडिक्शन भी किया जाएगा कि कौन सी टीम कल का मुकाबला जीतते हुए दिख रही है। तो आइए सबसे पहले अपने इस वीडियो पार्ट के पहले कड़ी में आ जाते हैं, जो कि Pitch Report के बारे में। तो अगर हम इस मुकाबले की बात करें तो यह मुकाबला एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में खेला जाएगा, मतलब ये होम ग्राउंड रहेगा सीएसके, जहां पे ये गढ़ माना जाता है सीएसके का। यहां पे कोई भी मैच जल्दी हारती हुई नहीं दिखती है। हालांकि राजस्थान रॉयल्स ने इनको अपने पिछले मुकाबले में इसी ग्राउंड पे हराया था। यहां की अगर पिच की बात करें तो दो टाइप की पिच आप यहां पे पाते हो। पहली या तो बैटिंग फ्रेंडली पिच, जो कि पहले मुकाबले में हमने देखा राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ। दूसरी एकदम स्लो ट्रैक, जहां पे स्पिनरों का बोलबाला रहता है और जिसके हिसाब से एम एस धोनी अपनी टीम भी बनाते हुए नजर आते हैं। तो जो ज्यादा चांसेज हैं वो ये हैं कि स्पिनरों का बोलबाला रहेगा, क्योंकि पहला मैच खेला जा चुका है, दूसरे मैच में उतना ही पिच स्लो और लो होती जाएगी, टर्न का ज्यादा एक्सपेक्टेशन रहेगा। और हम यही उम्मीद करते हैं कि धोनी अपने स्ट्रेंथ की पिच बनाएंगे जिसके हिसाब से वो जीत जाएं आसानी से। तो ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा। लेकिन दूसरे मुकाबले में आप मानकर चलिएगा एक मॉडरेट सी पिच रहेगी, जहां स्पिनरों का थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडवांटेज हो सकता है, ड्यू फैक्टर रहेगा, तो सेकेंड इनिंग के स्पिनरों को थोड़ा कम एडवांटेज देखने को मिलेगा, क्योंकि पहले ही मैच में धोनी ने कबूला है कि यहां पे ड्यू काफी ज्यादा आता है, जिस कारण सेकेंड इनिंग के स्पिनर थोड़ा सा ऑपरेट करने में दिक्कत महसूस करते हैं। और उसी कारण यहां पे आप देखोगे जो भी टॉस जीतेगा पहले गेंदबाजी का फैसला करेगा, कि जिस कारण उनके गेंदबाज ड्यू के कारण स्ट्रगल करते हुए न दिखें। अगर हम हिस्टोरिकल डाटा पे जाएं तो यहां पे आप लो स्कोरिंग इनकाउंटर ही होते हुए देखोगे। यहां पे दो मुकाबले खेले गए इस सीजन में, चेन्नई वर्सेस एलएसजी, जहां पे चेन्नई ने 217 रन बनाए थे। फिर दूसरा मुकाबला राजस्थान रॉयल्स वर्सेस सीएसके, ये भी हाई स्कोरिंग था, ये भी हाई स्कोरिंग था। तो आप उम्मीद करके चलिए कि एक मॉडरेट सा टोटल, मतलब एक वेल बैलेंस्ड पिच रहेगी, जहां पे सेकेंड इनिंग में तो जरूर पिच टूटेगी, लेकिन ओस के कारण स्पिनरों को थोड़ा सा कम एडवांटेज होता हुआ दिखेगा और बल्लेबाजों के लिए शुरुआती ओवर्स में बल्लेबाजी करना आसान रहेगा। मतलब पहले इनिंग में जो भी बल्लेबाजी करेगा उसके लिए थोड़ा सा बल्लेबाजी आसान हो जाएगी। सेकेंड इनिंग में बल्लेबाजी कठिन होगी, लेकिन ड्यू के कारण स्पिनरों को हैंडल करने में गेंद कठिन हो जाएगी, जिस कारण वहां पे भी बल्लेबाजों को थोड़ा सा एडवांटेज ही मिलेगा। मतलब एक आप मानकर चलिए कि एक मॉडरेट सी पिच रहेगी, न ज्यादा बैटिंग फ्रेंडली, न ज्यादा स्पिन फ्रेंडली, न ज्यादा पेसरों के फ्रेंडली रहेगी, मतलब एक एवरेज पिच आप अनुमान लगाकर चलाए चलिएगा। तो आइए अपने इस वीडियो पार्ट के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे आ जाते हैं, वो है दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन का कंपैरिजन। पहले हम लोग चेन्नई सुपर किंग्स का प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। ये आपके स्क्रीन पर प्लेइंग इलेवन है। यहां पे प्लेइंग इलेवन तब है जब चेन्नई सुपर किंग्स पहले बल्लेबाजी करती हुई नजर आएगी, फिर जब उनकी गेंदबाजी आएगी तो वहां Akash Singh as a impact player use होंगे और यहां पे गेंदबाजी विभाग में जुड़ जाएंगे। तो इंपैक्ट प्लेयर में आकाश सिंह का नेम, नेम आता है। वहीं सनराइजर हैदराबाद का प्लेइंग इलेवन आपके स्क्रीन पे है। यहां पे इंपैक्ट प्लेयर में ये जब बल्लेबाज गेंदबाजी आएगी सनराइजर हैदराबाद का तब का प्लेइंग इलेवन है। यहां पे इंपैक्ट प्लेयर में अभिषेक शर्मा का नाम जुड़ जाएगा। पिछले मैच में उमरान मलिक को इन्होंने बाहर बैठाया था और वहां पे प्रीफर किया था स्पिन गेंदबाजी, लेकिन इस मैच में आपको उमरान मलिक खेलते हुए दिख सकते हैं। तो ये दो प्लेइंग इलेवन है। सनराइजर हैदराबाद एक बदलाव करने का सोचेगी, उमरान मलिक को यहां पे खिलाने का वो सोच सकते हैं और इंपैक्ट प्लेयर के रूप में अभिषेक शर्मा का यूज कर सकते हैं। तो आइए दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन का कंपैरिजन कर लेते हैं, कौन किस पर भारी है ये भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले दो ओपनरों को उठाते हैं चेन्नई सुपर किंग के और दो ओपनरों को उठाते हैं मयंक अग्रवाल और हैरी ब्रुक, मतलब एसआरएच के ओपनरों को उठाते हैं। तो जो ओपनर हो गए ऋतुराज गायकवाड़, डेवन कॉनवे ओपनिंग करते हुए बल्लेबाजी के नजर आएंगे चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से, तो वहीं मयंक अग्रवाल और हैरी ब्रुक बल्लेबाजी करते नजर आएंगे सनराइजर हैदराबाद की तरफ से। अगर हम इन दोनों टीमों के ओपनरों का कंपैरिजन करें तो Ruturaj Gaikwad, Devon Conway in form batter, सबसे बेस्ट बैटर। अगर हम इस पिच के हिसाब से बात करें तो थोड़ा स्पिनरों के लिए मुफीद पिच रहती है। ऋतुराज गायकवाड़ काफी सबसे बेस्ट स्पिन के बल्लेबाज माने जाते हैं, काफी फॉर्म में। कॉनवे का फॉर्म आप देख ही सकते हैं, पिछले मैच में हाफ सेंचुरी लगाया था, चेन्नई के जीत में एक अहम रोल प्ले किया था। तो ये दोनों opener one of the best opening combination है इस ipl की। तो वहीं अगर इस ओपनिंग कॉम्बिनेशन को देखें तो हैरी ब्रुक पैचेज में परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं। अभी तक बस एक इनिंग इनकी शानदार आई है, वो भी सेंचुरी वाली इनिंग आई है। उसके अलावा ये अभी तक इस ipl में स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं। मयंक अग्रवाल का इस ipl में सबसे लोएस्ट स्ट्राइक रेट है, केएल राहुल उसके बाद दूसरे नंबर पे आते हैं। तो मयंक अग्रवाल का मतलब जो स्ट्राइक रेट इशू है, मतलब जो इनिंग खेल रहे हैं वो काफी स्लो खेल रहे हैं। स्कोर तो किया है, पिछले मैच में 40 का स्कोर किया था, लेकिन वो टीम कॉज में नहीं आया था, विन के कॉज में नहीं आया था, बल्कि हार का एक कारण बना था। तो मयंक अग्रवाल का फॉर्म कॉज ऑफ कंसर्न है, हैरी ब्रुक का कंसिस्टेंसी कॉज ऑफ कंसर्न है, स्ट्राइक रेट तो इनका जबरदस्त रहेगा, पावर प्ले का बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये दोनों प्लेयर जो हैं यहां पे थोड़ा सा लैक करते हुए दोनों ओपनर किसके मुकाबले, ऋतुराज गायकवाड़ और डेवन कॉनवे, जहां पे इनकी कंसिस्टेंसी और स्ट्राइक रेट दोनों ही अव्वल नंबर की है। तो यहां पे अगर सीएसके को 20 में 20 देते हैं तो सनराइजर हैदराबाद 15 पे अटक जाती है। ये 15 पॉइंट जो भी मिलते हैं वो हैरी ब्रुक की वजह से मिलते हैं कि ये पावर प्ले में स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी और अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं अगर उस दिन ये फॉर्म में रहे तो। तो ये ओपनिंग का कॉम्बिनेशन रहा जहां पे सीएसके बाजी मारती हुई दिख रही है।
किसके मुकाबले? सनराइजर हैदराबाद के मुकाबले। अब आ जाते हैं मिडिल ऑर्डर की बात कर लेते हैं। मिडिल ऑर्डर में अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे और मोइन अली, अंबाती रायडू, ये आपके बल्लेबाज दिखेंगे। ये सभी मिडिल ऑर्डर में ही आप इंक्लूड कर लीजिए। फिनिशर डिपार्टमेंट में रविंद्र जडेजा और एम एस धोनी को इंक्लूड कर लीजिएगा। तो चार बल्लेबाज मिडिल ऑर्डर में यहाँ पे हो गए। तो वहीं अगर हम सनराइजर हैदराबाद के मिडिल ऑर्डर को देखें तो यहाँ पे राहुल त्रिपाठी, एडन मार्करम और अभिषेक शर्मा मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। अगर हम दोनों टीमों का मिडिल ऑर्डर कंपैरिजन कर लें तो यहाँ पे अजिंक्य रहाणे फॉर्म में काफी फ्लुएंसी मेंटेन कर रहे हैं और जो स्ट्राइक रेट वो मेंटेन करके चल रहे हैं वो तो काफी सरप्राइजिंग सा है। एम एस धोनी भी उनसे 200 प्लस का स्ट्राइक रेट की उम्मीद नहीं करके चल रहे हैं, लेकिन वो 200 प्लस का स्ट्राइक रेट इस ipl में देकर जा रहे हैं। तो ये जो सबसे बड़ा इस साल का एडवांटेज आया है वो अजिंक्य रहाणे का फॉर्म आया है सीएसके के लिए। और जैसी चेपॉक की पिच होती है, अगर कहीं स्पिन फ्रेंडली पिच निकल गई तो अजिंक्य रहाणे वहां पे अपने इनिंग को पेस भी कर सकते हैं, स्लोली भी खेल सकते हैं, स्ट्राइक रेट रोटेट करके भी चल सकते हैं। तो ये सीएसके के लिए सबसे बड़ा एडवांटेज है कि रहाणे फॉर्म में है। फिर शिवम दुबे की बात कर लेते हैं। अभी तक ipl में तो ipl 2023 से पहले उतना छाप नहीं छोड़ पाए थे शिवम दुबे, काफी स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन ipl 2023 में इनके ऊपर अब थाला धोनी का हाथ रख चुका है और यहां पे उनको खूब प्रमोशन मिल रहा है। नंबर चार पे बल्लेबाजी करते हुए दिख रहे हैं और फॉर्म में भी आते हुए धीरे धीरे दिख रहे हैं और इनका भी फॉर्म और कंसिस्टेंसी दोनों मेंटेन है। मोइन अली के क्या ही कहने, जो दो तीन ओवर खेलेंगे उसमें ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके देंगे और जो भी रनगति कम हुई रहेगी उस रनगति को बढ़ा कर दे देंगे। मतलब तीनों ही परफेक्ट मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज और तीनों ही फॉर्म में दिखते हुए। वहीं अगर हम इनके मिडिल ऑर्डर की कंपैरिजन कर लें, राहुल त्रिपाठी की क्या ही कहने, परफेक्ट टी ट्वेंटी बैटर और सेल्फलेस क्रिकेटर, ऐसे क्रिकेटरों की आवश्यकता होती है टी ट्वेंटी cricket में और ऐसे ही क्रिकेटर टी ट्वेंटी cricket में सबसे ज्यादा सफल बल्लेबाज माने जाते हैं। एडन मार्करम, इनकी तो कोई तुलना ही नहीं है, अतुलनीय है ये टी ट्वेंटी cricket में, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से ही बेहतरीन प्रदर्शन करके देंगे। और इन दोनों के मिडिल ऑर्डर में देख लें तो सबसे इंपैक्टफुल कोई बैटर है दोनों टीमों के मिडिल ऑर्डर में तो एडन मार्करम है, जिस कारण थोड़ा सा पलड़ा भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है सनराइजर हैदराबाद का, क्योंकि राहुल त्रिपाठी थोड़ा स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी भी इनके पास है, बहुत तेज खेलते हैं, कंसिस्टेंसी भी मेंटेन करके चलते हैं। प्लस अभिषेक शर्मा मिडिल ऑर्डर में स्पिनरों के खिलाफ अच्छा खासा हिटिंग एबिलिटी है, अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। मतलब तीनों के तीनों मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज यहां पे भी सॉलिड है। मार्करम थोड़ा सा मजबूती और ज्यादा दे देते हैं सीएसके के मुकाबले, क्योंकि सीएसके के पास शिवम दुबे हैं, थोड़ा सा उनके अंदर फ्लुएंसी कंसिस्टेंसी की कमी आ जाती है। मोइन अली में भी थोड़ा सा कंसिस्टेंसी की कमी आ जाएगी। तो मिडिल ऑर्डर के कंपैरिजन में यहां पे पलड़ा थोड़ा सा भारी पड़ता हुआ दिख रहा है सनराइजर हैदराबाद का। अगर इन्हें 20 में से 20 पॉइंट मिलते हैं, क्योंकि राहुल त्रिपाठी भी टॉप क्लास के बैट्समैन, मार्करम भी टॉप क्लास के, अभिषेक शर्मा भी अच्छा खासा इंपैक्ट छोड़ सकते हैं, वहीं रहाणे भी बढ़िया बैट्समैन है, शिवम दुबे भी, मोइन अली भी, लेकिन टी ट्वेंटी के हिसाब से ये टीम का जो कॉम्बिनेशन है वो थोड़ा सा सॉलिड दिख रहा है, इसी पे डिपेंडेंसी भी ज्यादा है, तो इनको 20 में 20 पॉइंट मिलते हैं। तो सीएसके भी कहीं से कम नहीं है इस साल अपने मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजी में, उनको भी 19 पॉइंट मिलते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा पलड़ा सनराइजर हैदराबाद का ज्यादा दिख रहा है, ये 20 है तो सीएसके 19 नजर आती हुई दिख रही है। तो ये तो था मिडिल ऑर्डर का कंपैरिजन। अब आइए फिनिशर्स के कंपैरिजन कर लेते हैं, दोनों टीमों के फिनिशर्स को देख लेते हैं कौन कौन फिनिशिंग करता हुआ दिखेगा। अगर हम सीएसके की बात करें तो वहां पे फिनिशर्स में आपको रविंद्र जडेजा और एम एस धोनी जैसे बेस्ट फिनिशर ऑपरेट करते हुए दिखेंगे और इनसे बेहतरीन फिनिशर आपको मिलेगा नहीं। हालांकि जो एक ड्रॉबैक है कि रविंद्र जडेजा का फ्लुएंसी मिसिंग है, उतना तेज हिटिंग ये कर नहीं पा रहे हैं, हर मैचों में ये स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहे हैं। प्लस एम एस धोनी थोड़ा सा इस बार फॉर्म में दिख रहे हैं, लेकिन इनके साथ अभी वही कॉज ऑफ कंसर्न है कि गेम टाइम नहीं है, मैच टाइम नहीं है, थोड़ा सा इनका ड्रॉबैक्स जो है बढ़ गए हैं, इनके जो लूप होल्स हैं बैटिंग में बढ़ गए हैं, उसका फायदा उठाती हुई अपोनेंट टीम दिख सकती है। तो फिनिशिंग डिपार्टमेंट में थोड़ा सा पहले के मुकाबले वो तेवर नहीं देखने को मिलेंगे, मगर दोनों ही काबिल फिनिशर और अपने दिन मैच फिनिश करने के लिए एक सक्षम बल्लेबाज है। यहां पे बात करें सनराइजर हैदराबाद के लिए तो पूरी डिपेंडेंसी हेनरिक क्लासेन के ऊपर फिनिशिंग डिपार्टमेंट में दिखती है। थोड़ा बहुत मार्को जेंसन, वाशिंगटन सुंदर भी साथ निभा सकते हैं फिनिशिंग डिपार्टमेंट में, लेकिन इनका रोल उतना बड़ा नहीं रहेगा, निग्लेक्ट ही कर दीजिएगा। जो भी फिनिशिंग डिपार्टमेंट है वो हेनरिक क्लासेन के ऊपर है, काफी इंपैक्टफुल प्लेयर है और पिछले मैच में अमित मिश्रा के एक ओवर में 20 रन मार के मैच को पूरे सनराइजर हैदराबाद को पूरे मैच में ला दिया था, लेकिन उसी ओवर को बहुत बड़ा कन्वर्ट करने के चक्कर में आउट हो गए, जिसके बाद फिर से गेम मोमेंटम चेंज हो गया था। तो पूरा का पूरा डिपेंडेंसी क्लासेन के ऊपर है, इंपैक्टफुल प्लेयर है, बेहतरीन प्लेयर है, लेकिन अब धोनी और जडेजा से कंपैरिजन करें, भारतीय कंडीशन में कंपेयर कंपैरिजन करें तो जरूर सीएसके का पलड़ा भारी होता हुआ दिख रहा है, लेकिन इनके भी पॉइंट्स कटेंगे क्योंकि दोनों खिलाड़ी फॉर्म में नहीं है। 18 पॉइंट मिलते हैं तो इनको मात्र 15 पॉइंट मिलते हैं क्योंकि क्लासेन के ऊपर डिपेंडेंसी है और क्लासेन विदेशी खिलाड़ी हैं और ये एक ड्रॉबैक तो जरूरी रहेगा कि स्पिनर्स खिलाफ थोड़ा बहुत स्ट्रगल करेंगे, लेकिन विदेशी खिलाड़ियों के मुकाबले स्पिन काफी अच्छा खेलते हैं। पिछले मैच में अमित मिश्रा को 20 रन कूटा हुआ था, तो स्पिन तो ये अच्छा खेल लेते हैं, लेकिन अकेले बल्लेबाज पड़ जा रहे हैं इस टीम में और थोड़ा बहुत अगर भारतीय टीम में भारतीय सरजमी पे मैच हो रहा है तो यहाँ पे जरूर उनके मुकाबले ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज में आ जाते हैं, जिस कारण इनको 15 पॉइंट मिलते हैं, तो वहीं सीएसके के फिनिशर्स को 18 पॉइंट मिलते हुए नजर आते हैं। तो आइए अब देख लेते हैं अपने Playing11 Comparison के नेक्स्ट पार्ट पे, जो है स्पिन डिपार्टमेंट का कंपैरिजन। अगर हम थाला धोनी के स्पिन डिपार्टमेंट को उठाकर देखें तो इनसे मजबूत प्ले स्पिन डिपार्टमेंट किसी का नहीं है, क्योंकि चेपॉक स्टेडियम में मैच होने वाला है तो स्पिन डिपार्टमेंट चुस्त और तंदुरुस्त होना चाहिए इनकी टीम का। सात मैचेज यहीं पे खेलने वाले हैं। रविंद्र जडेजा, एम तीक्षणा और मोइन अली जैसे तीन अव्वल स्पिनर हैं इनके पास। वहीं अगर हम बात करें सनराइजर हैदराबाद की तो इनके पास वाशिंगटन सुंदर और मयंक मार्कंडे जैसे अच्छे स्पिनर हैं जो स्पिन गेंदबाजी कर सकते हैं। मार्करम भी अपना स्पिन गेंदबाजी में हाथ आजमा सकते हैं। तो अगर हम सीएसके के स्पिनरों की बात करें तो इनकी सानी ही नहीं है, इनका कोई कंपैरिजन नहीं, नहीं है। रविंद्र जडेजा जिस फॉर्म में अपने बॉलिंग डिपार्टमेंट से उसका कुछ डिस्क्रिप्शन ही नहीं किया जा सकता। बेहतरीन फॉर्म में जबरदस्त प्रदर्शन दिखा रहे हैं। वहीं मोइन अली भी अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहे हैं। पिछली बार हम चिदम्बरम में हुआ था तो चार ओवरों का स्पेल किया था लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ और अच्छा खासा इंप्रेशन दिया था। एम तीक्षणा भी वेरिएशन लेकर आएंगे, कैरम बॉल लेकर आएंगे, विकेट टेकिंग ऑप्शन लेकर आएंगे, पावर प्ले में ऑपरेट करते हुए दिखेंगे। तो तीनों बॉलर, तीनों अलग अलग क्वालिटी के बॉलर, अलग अलग विविधता, अलग अलग वेरिएशन और तीनों फॉर्म में दिख रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें यहां पे तो मयंक मार्कंडे एकमात्र लोन कह सकते हैं फ्रंट लाइन स्पिनर है, बेहतरीन फॉर्म में जरूर है। इस साल इनका ipl 2023 बहुत ही बेहतरीन जा रहा है। इनके फॉर्म के कारण जो स्टेबिलिटी Playing11 में सनराइजर हैदराबाद को मिली है वो अलग ही है, क्योंकि ये चार ऐसे विदेशी खिलाड़ी को खिला पा रहे हैं। मार्को जैनसन के रूप में चौथा ऐसा विदेशी खिलाड़ी है जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कर सकता है। अदरवाइज इनको आदिल राशिद के ऊपर एक विकेट टेकिंग ऑप्शन के लिए जाना पड़ता है स्पिन डिपार्टमेंट में। लेकिन मयंक मार्कंडे ने जबरदस्त ipl 2023 में वापसी की है, ये इनका स्ट्रेंथ है स्पिन डिपार्टमेंट का। लेकिन वहीं वाशिंगटन सुंदर का फॉर्म इस बार बॉलिंग से उतना बेहतरीन नहीं रहा, विकेटलेस पे विकेटलेस होते जा रहे हैं, यही कॉज ऑफ कंसर्न है। मार्करम भी विकेट लेकर जाएंगे या नहीं लेकर जाएंगे, क्योंकि ये पार्ट टाइमर गेंदबाज है तो इनके ऊपर उतनी डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। तो लोन वॉरियर है मयंक मार्कंडे, जिस वजह से इनका स्पिन डिपार्टमेंट सीएसके के मुकाबले काफी कमजोर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम इनको 15 पॉइंट रेट करें, क्योंकि वाशिंगटन सुंदर का फॉर्म इनके पास नहीं है, मयंक मार्कंडे, आइडन मार्करम एक पार्ट टाइमर, जो भी पॉइंट मिल रहे हैं वो मयंक मार्कंडे के फॉर्म की वजह से मिलते हुए दिख रहे हैं। वहीं सीएसके की बात करें तो 20 में से 20, एक भी पॉइंट कट कर होता हुआ इनका नहीं दिखता है, क्योंकि रविंद्र जडेजा, मोइन अली, महेश तीक्षणा तीनों अव्वल नंबर के स्पिनर यहां पे नजर आते हैं। तो स्पिन डिपार्टमेंट में जरूर पलड़ा सीएसके का भारी पड़ता हुआ यहां पे दिखाई दे रहा है। अब बात कर लेते हैं पेस डिपार्टमेंट में, यहां पे कमजोर दिखेगी आपको सीएसके, पहले ही बता दे रहा हूं। एक एडिशन हो जाएगा आकाश सिंह का, आकाश सिंह यहां पे पेस डिपार्टमेंट में ऐड होते हुए दिखेंगे। दूसरा तुषार देशपांडे अच्छा खासा बॉलिंग कर रहे हैं। महेश पथिराना पिछला मैच काफी खराब गया था, पथिराना का खूब पिटे हुए थे। तुषार देशपांडे अब विकेट टेकिंग ऑप्शन लेकर आ रहे हैं, दर मैच दर इनका परफॉर्मेंस इंप्रूव होता जा रहा है, लेकिन अभी भी बहुत इंप्रूवमेंट की इनके अंदर जरूरत है। वहीं आकाश सिंह ने जब से डेब्यू किया है तब से इंप्रेस करते हुए जा रहे हैं, अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं और इनके पास मौका है कि अपना टैलेंट और अपना हुनर विश्व पटल पे दिखाने का बेहतरीन मौका मिला है, क्योंकि जो मेन स्पेसर हैं दीपक चहर और भी कई पेसर हैं मगाला, ये सब बाहर हो गए चोट के कारण, जिस कारण आकाश सिंह को मौका मिला है। हालांकि इनको इंटरनेशनल एक्सपीरियंस अभी नहीं है, तो ड्रॉबैक बहुत है इनके पेस डिपार्टमेंट में। पहला तो एक इंटरनेशनल एक्सपीरियंस नहीं है, अनुभवहीन इनकी पेस बॉलिंग अटैक है, जिसका फायदा अपोनेंट टीम हमेशा उठाने का प्रयास करेगी। और डेथ बॉलर में कोई भी डेथ बॉलर का एक्सपीरियंस प्लेयर नहीं है, मतलब डेथ ओवर स्पेशलिस्ट भी इनके पास नहीं है, तो इनका पेस डिपार्टमेंट काफी लचर है और यही इनकी टीम की पूरी कमजोरी है। अगर यहां की पेस डिपार्टमेंट का बात करें तो इनसे बेहतरीन पेस डिपार्टमेंट कोई इसी का शायद ही ipl में भुवनेश्वर कुमार, उमरान मलिक, टी नटराजन जैसे बेहतरीन खिलाड़ी, तो मार्को जेंसन के एडिशन ने इनके पेस डिपार्टमेंट को एकदम ही स्ट्रेंथन कर दिया है। तो चार पेसर, चारों क्वालिटी पेसर, एक्सपीरियंस की तो कहीं कमी ही नहीं है। टी नटराजन के पास डेथ ओवर एक्सपीरियंस, भुवनेश्वर के पास death over specialist, Marco Jansen middle over में बेहतरीन गेंदबाजी कर रहे हैं, पावर प्ले में भी जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेट लेकर दे रहे हैं। सबसे बड़ी बात विकेट टेकिंग ऑप्शन है। उमरान मलिक के रूप में एक पेस, रा पेस वाला बॉलर जो अपनी गति से अपोनेंट बैटर्स को डरा सकता है। तो जो पेस डिपार्टमेंट है इनका वो काफी चुस्त, काफी तंदुरुस्त और कहीं से भी कमी नजर नहीं आ रही है। तो ये इनके प्लेइंग उनका सबसे मजबूत पक्ष है और हमेशा से हैदराबाद ने पेस डिपार्टमेंट पे ही फोकस किया है। तो इनके पेस डिपार्टमेंट को 20 पॉइंट देते हैं। तो 10 पॉइंट अगर हम बात करें सीएसके के पेस डिपार्टमेंट को तो इनको मिलते हैं, क्योंकि बहुत ही कमजोर है, यहां पे एक्सपीरियंस की कमी है, इंटरनेशनल एक्सपीरियंस नहीं है, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट नहीं है, डेथ ओवर में भी कमी पाएंगे। वहीं ऐसे ऐसे गेंदबाज पड़े हैं जिनको अपने बुरे दिन में काफी रन लुटाते हुए आप देख सकते हो। तो पेस डिपार्टमेंट में सीएसके टीम कहीं ज्यादा पीछे नजर आती है एसआरएच के एसआरएच के पेस के कंपैरिजन में। इसी पेस डिपार्टमेंट की जो कमजोरी है उसका फायदा अपोनेंट टीम उठाना चाहेगी। बस यही है कि थाला धोनी अपने तर्कस से कुछ न कुछ नए तीर निकालते रहते हैं, उस दिन क्या तीर निकालेंगे ये देखना दिलचस्प रहेगा कल के मैच में। तो अगर हम पूरे Playing 11 का कंपेयर करें तो ओवरऑल ओपनिंग कॉम्बिनेशन में 20 पड़ती हुई दिख रही है सीएसके। मिडिल ऑर्डर में लगभग बराबरी का मामला है, आप कह सकते हो, न एसआरएच 20 है न धोनी 20 है, लेकिन थोड़ा सा यहां पे पलड़ा मैं तराजू में इनको 20 करूंगा सनराइजर हैदराबाद को। फिर फिनिशिंग डिपार्टमेंट में फिर से 20 हो जाता है पलड़ा सीएसके का, हैदराबाद वहां कमजोर पड़ जाती है क्योंकि पूरी डिपेंडेंसी उनकी क्लासेन के ऊपर है। हालांकि धोनी का भी फॉर्म उतना उनके साइड नहीं है, रविंद्र जडेजा का भी फॉर्म साइड नहीं है, जिस कारण क्लासेन अकेले टक्कर दे सकते हैं। लेकिन मैं एडवांटेज भारतीय कंडीशन के हिसाब से, भारतीय प्लेयर्स के हिसाब से और रविंद्र जडेजा को देखते हुए सीएसके को ही दूंगा पेस फिनिशिंग डिपार्टमेंट में एडवांटेज। वहीं स्पिन डिपार्टमेंट की बात करें तो स्पिनर्स तो इनसे तगड़े, इनके टीम से तगड़े किसी के पास हो ही नहीं सकते, एम एस धोनी से टीम के तगड़े। और वहीं इनके स्पिनर्स थोड़ा सा लैग बिहाइंड करेंगे सीएसके के मुकाबले, लेकिन पेस डिपार्टमेंट में इनकी टीम काफी मजबूत दिखती है सीएसके के मुकाबले। तो ऑन द पेपर अगर हम बात करें तो कल के मुकाबले में अपनी सरजमी पे सीएसके को ही आप 20 मानिएगा, क्योंकि अगर स्पिनरों का बोलबाला हुआ तो फिर ये जो तीन स्पिनर हैं रविंद्र जडेजा, मोइन अली और महेश तीक्षणा, वो काफी इंपैक्ट छोड़ सकते हैं। वहीं स्पिन में जो इनकी कमी है वो इनको हॉन्ट कर सकती है कल के मैच में। तो यही है कि प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो कल सीएसके फेवरेट दिख रहा है और सीएसके को ही कल का मुकाबला जीतना चाहिए, क्योंकि इनके पास एक ऐसा सारथी है जो किसी भी कंडीशन से इनकी टीम को उबार सकता है, वो है महेंद्र सिंह धोनी। वहीं अगर जो चेपॉक स्टेडियम है ट्रेडिशनली वो स्पिनरों के लिए वहां पे बोलबाला रहता है, तो मैं यही उम्मीद करता हूं कि एक स्पिनरों स्पिन फ्रेंडली पिच देखने को मिले जहां पे सीएसके का डोमिनेशन भी देखने को मिलेगा। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।